हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube channel civil GYAN CITY में। तो फ्रेंड्स, मैं आप लोगों को आज कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ बताने वाला हूं और ये हम एक्चुअली साइट पे पहुंच गए हैं। ये आपको देख सकते हैं, यहाँ पे आपको Major Bridge का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा और ये एक रिवर है, ठीक है, नदी है, नदी में ये ब्रिज बन रहा है। और देख सकते हैं कि दो जो आपका लाइन है रेलवे लाइन, वो ऑलरेडी कंस्ट्रक्टेड है। ये तीसरा लाइन का बनना है, तो उस तीसरा लाइन पे ब्रिज तो बनाना होगा। अब उस ब्रिज बनाने के लिए ये आप देख सकते हैं, ये सब pier है जो बीच में आपको दिख रहा होगा, ये pier है। और ये यहाँ पे जो मशीन लगा हुआ है ये अब Abutment है, ठीक है। तो अब इसमें यहाँ पे देखिए कि कंस्ट्रक्शन में क्या-क्या हो रहा है। अब यहाँ पे डिस्कस करेंगे PILE CAP के बारे में, पाइल कट ऑफ लेवल के बारे में, लाइनर के बारे में, ठीक है। ये सभी कुछ Pile Foundation, Open foundation सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं अभी हम यहाँ पे। आपको सब कुछ पता चलेगा यहीं पे, ठीक है, डायरेक्टली। देखिए साइड पे आप देख रहे हैं यहाँ पे दो मशीन लगा हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे वीडियोस में दो मशीन यहाँ पे लगा हुआ है, ठीक है। ये दोनों मशीन पाइल कर रहा है, Pile Foundation का मतलब अंदर में बोर करके पाइल करना है इसको, ठीक है। और ये वाला जो आपको दिख रहा है ये Open foundation हो रहा है। ये जो मशीन लगा हुआ है यहाँ पे Pile Foundation हो रहा है और वहाँ पे Open foundation हो रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको छोटा छोटा टाइप का आपको एक जो एक लाइन टाइप का बना हुआ है वो आपका PROTECTION pile है, जो कि जो आपका एग्जिस्टिंग स्ट्रक्चर है उसको क्षति ना हो, वो उसमें कोई दिक्कत ना हो, कोलैप्स ना करे, उसके लिए वो चीज़ प्रोवाइड किया गया है। अभी देखिए हम बढ़ रहे हैं आपका Open foundation की तरफ, ठीक है। साइड पे देख सकते हैं आप इस तरह से वर्क होता है। ये चीज़ भी जानना आपको प्रैक्टिकली ज़रूरी है। यहाँ पे देख सकते हैं ये आपका Open foundation है। Open foundation में हम लोग पाइलिंग नहीं करते हैं, डायरेक्ट क्या करते हैं, एक्सकेवेट करते हैं जहाँ पे भी pier बनाना है। देखिए हर आपका pier पे, जैसे ये आपको दिख रहा होगा एक pier दो pier, तो हर pier पे आपको फाउंडेशन बनाना होगा ना, तो ये आपका Open foundation है। ये यहाँ पे जो यूज हो रहा है ये Pile Foundation है, ठीक है। जैसा कि पाइलिंग हो रहा है और ये आपको दिख रहा होगा, ये आपका, ये आपका जो छोटा-छोटा ब्लैक टाइप का दिख रहा है ना, वो क्या है, वो आपका PROTECTION pile है। ये एग्जिस्टिंग जो आपका Abutment है आ, उसको सुरक्षित करने के लिए, वो कोलैप्स ना हो, इसी के लिए हम लोग किए हैं। देख सकते हैं आपको पता होगा कितना ज़्यादा खर्च होता है प्रोटेक्शन करने के लिए, क्योंकि हमको एग्जिस्टिंग में ही बचाना है। बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो जाता है यहाँ पे वर्क करना, एग्जिस्टिंग को बचा के और हमको वहाँ पे उसी के किनारे में Abutment बनाना है। ये आपका Open foundation है, ठीक है। Open foundation देखिए होता क्या है कि दो टाइप का फाउंडेशन यहाँ पे यूज हुआ है, Pile Foundation और Open foundation. Open foundation में हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक्सकवेट कर देते हैं। Pile Foundation वहाँ पे करते हैं जहाँ पे कि जो आपका पूरा अंदर में जो मिट्टी है वह उस ऊपरी जो लेयर है, मान लीजिए आपका 10 मीटर या 8 मीटर लूज मटेरियल है, तो वहाँ पे Open foundation नहीं करेंगे, वहाँ पे Pile Foundation करेंगे। लेकिन आप पता चला कि 3-4 मीटर ही गए नीचे में ग्राउंड के और वहाँ पे रॉक आ गया, तो वहाँ पे आप Pile Foundation नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो नीचे जाएगा नहीं, तो वहाँ पे आपको ओपन करना पड़ेगा। Open foundation में डायरेक्टली एक्सकवेट करते हैं और उसके बाद उसके ऊपर में राफ्ट का कंस्ट्रक्शन करते हैं रिइंफोर्समेंट बाद के। ठीक है, सबसे पहले एक्सकवेट करेंगे, उसके बाद पीसीसी करेंगे, इसके बाद उस पर राफ्ट बनाएंगे और उसके बाद एक एक लिफ्ट करके ऊपर की तरफ आ, आ, आ जाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये क्या, ये सब pier है, इसको हम लोग pier बोलते हैं। जो लास्ट वाला अभी हम दिखाएं वो Abutment था। ये ये देख सकते हैं नीचे में इसका भी एक्सकवेट करके ये सब जगह, सभी जगह Pile Foundation हुआ और इसमें हम एक एक्सकवेट करके इसको ऊपर की तरफ लाए हैं। पहले नी, PILE CAP नीचे बनाए और ये सब जो है ये pier का पार्ट है। देखिए आप वो एक एक लेयर में दिख रहा होगा, फर्स्ट लिफ्ट हो गया, ये सेकेंड लिफ्ट हो गया, ये थर्ड लिफ्ट हो गया। ठीक है, अब देखिए कंस्ट्रक्शन कैसे होता है, क्या होता है। देखिए इससे हम लोग क्या करते हैं, नीचे में कंक्रीट से लेके ऊपर की तरफ कास्टिंग करते हैं। ये आपका हाइड्रा है। ये सारी चीज़ों के बारे में आपको बताएंगे और भी आगे इसी ब्रिज पे हम आपको बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ बताते रहेंगे, तो थोड़ा सा आप प्रैक्टिकली भी देखा करिए चीज़ों को। ठीक है, ये पूरा का पूरा देख सकते हैं रिइंफोर्समेंट। ये अब ये ये जो आपका शटरिंग हुआ है ये लिफ्ट होने वाला है। ठीक है, और ये देख सकते हैं ये सारा क्या है, pier है। जो लास्ट दोनों है वो Abutment है और बीच में जितना भी है उसको हम लोग pier बोल दिए। देख सकते हैं कि पुराना स्ट्रक्चर कैसा है और नया स्ट्रक्चर अब कैसे बन रहा है। देखिए ये नीचे वाला पार्ट है, ये भी क्या आ जाएगा, प्रीवियस वाला ही पार्ट में आ जाएगा। ये नीचे आपको दिख रहा होगा कंक्रीट का, ये आपका PILE CAP है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा नज़ारा है यहाँ पे। ब्रिज पे एक्चुअली काम करना बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है, मतलब यहाँ पे इस लोकेशन में वर्क करना आप आपको एकदम बहुत बढ़िया महसूस होता है इस जगह पे काम करने में। ठीक है, तो देख देखिए यहाँ पे, ये देखिए ये आपका लाइनर है, आपको दिख रहा होगा ये वाला, ये वाला जो पोर्शन है ये आपका लाइनर हो गया। यहाँ पे देखिए पाइल सब देखिए, दिख रहा है ना, यहाँ पे ये पाइल नीचे बना हुआ है। अब इसी इसी को ऊपर वाला जो पार्ट है उसको कट कर देगा और वहाँ पे PILE CAP बनाएगा। और ये देखिए ये Abutment है, इस पर बाद में वर्क होगा, अभी इधर ही वर्क हो रहा है। ये सब पाइल है, ये सब पाइल है। अभी और भी इससे रिलेटेड इस ब्रिज पे आपको हम बहुत सारे चीज़ जो है वो बताते रहेंगे। ठीक है, तो वीडियो को आप ज़रूर से ज़रूर देखा करिए, इसको बहुत ही ज़्यादा आपको प्रैक्टिकली भी पता चलेगा कुछ, कोई टर्म जो है सब कुछ आपको हम बताएंगे आपको यहाँ पे। ठीक है, तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़रूर ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए।